स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। ITI पास आउट कैंडिडेट्स के लिए Southern Railway की तरफ से अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी जारी की जा चुकी है। 2800 से ज़्यादा पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप निकाली गई है और फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो है 28 फरवरी 2024 शाम को 5 बजे तक। तो अगर आप लोग भी यहाँ पे Southern Railway में अप्रेंटिसशिप में एलिजिबल हैं और फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे कंसीडर कर सकते हैं अप्रेंटिसशिप करना, क्योंकि आप सबको पता है रेलवे अप्रेंटिसशिप करने के बाद आपको लेवल वन की जॉब में बीस परसेंट का रिजर्वेशन, उसके साथ साथ आपको पीईटी में छूट और वन थर्ड का वेटेज आपको एग्जाम में मिल जाता है। ये चीज़ें थोड़ी सी कहीं ना कहीं अगर ग्रुप डी में सिर्फ ITI को मौका नहीं मिलेगा तो आप सबके लिए थोड़ा सा ये आ, अच्छा नहीं होगा, लेकिन अगर ITI को सिर्फ मौका मिलता है ग्रुप डी में तो आप सबके लिए रेलवे अप्रेंटिस काफ़ी बेहतर साबित होगा। बाकी हम लोग ग्रुप डी का जो आने वाला नोटिफिकेशन है उसमें देखेंगे क्या हो सकता है। आइए देखते हैं इसमें कौन-कौन कैंडिडेट फॉर्म भर पाएंगे, क्योंकि Southern Railway एक ऐसा जोन होता है जहाँ पे ऑल इंडिया कैंडिडेट्स फॉर्म नहीं अप्लाई कर पाते हैं। तो ये Official Website है जहाँ से आप फॉर्म भी भर सकते हैं। इसका लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। यहाँ से आप लोग इसका नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं, साथ में यहाँ से रजिस्टर करके लॉगिन करके फॉर्म भरा जा सकता है। तो ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन Southern Railway का। सेंट्रल वर्कशॉप की तरफ से वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई है अप्रेंटिसशिप की 2023-24 के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे आइए देखते हैं कौन-कौन से कैंडिडेट्स यहाँ पे एलिजिबल होंगे फॉर्म भरने के लिए। तो सबसे पहले ही पेज पे आप देखेंगे फॉर्म जो है 29 जनवरी से स्टार्ट हो चुका है भरने के लिए। अगर आप लोग एलिजिबल हैं और फॉर्म भरना चाहते हैं तो एक बार कमेंट सेक्शन में यस करके लिख दीजिएगा। आपको मोबाइल फ़ोन से कैसे आप स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भर सकते हैं उसका वीडियो हम प्रोवाइड कर देंगे। 28 फरवरी 2024 यहाँ पे लास्ट डेट होगी। एंड अब यहाँ पे बात करें 2860 टोटल स्लॉट्स हैं, बट सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है कौन-कौन फॉर्म भर पाएगा। तो यहाँ पे तमिलनाडु स्टेट कंप्लीट फॉर्म भर पाएगा, यूनियन टेरिटरी पुडुचेरी यहाँ पे पौंडीचेरी फॉर्म भर पाएंगे, पूरा केरला स्टेट फॉर्म भर पाएगा, अंडमान निकोबार लक्षद्वीप आइसलैंड वाले फॉर्म भर पाएंगे, एंड आंध्र प्रदेश के दो district S P S R Nellore and Chittoor form भर पाएंगे यहाँ पे चित्तूर। इसके अलावा कर्नाटका का सिर्फ एक डिस्ट्रिक्ट दक्षिणा कन्नड़ा जो है वो यहाँ पे एलिजिबल होंगे फॉर्म अप्लाई करने के लिए। यानी इतने कैंडिडेट्स जो यहाँ से बिलोंग करते हैं सिर्फ यही फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म को आपको सिर्फ ऑनलाइन मोड में भरना है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग लाइक और शेयर कीजिएगा, साथ में चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। और ऐसी सभी अपडेट इन्फॉर्मेशन और पीडीएफ के आप जुड़ सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पे, Tech Study ITI नाम से चैनल है, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दी है। यहाँ पे वैकेंसी की अगर बात करें तो इसमें ITI के साथ साथ कुछ वैकेंसीज फ्रेशर कैंडिडेट्स के लिए भी निकाली गई हैं। जैसे ये है सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन वर्कशॉप में फिटर ट्रेड की वैकेंसी, फ्रेशर यानी आप दसवीं पास हो तो इसमें फॉर्म भर सकते हैं, बीस पोस्ट है। ये आपकी दो साल की ट्रेनिंग होगी, तो इसमें आपको ITI के इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट मिल जाएगा दो साल बाद। साथ में फिटर और वेल्डर की यहाँ पे है बावन और इकतीस पोस्ट, तिरासी पोस्ट है। इसके बाद एक वैकेंसी निकाली गई रेलवे हॉस्पिटल्स में निकाली गई है पेरम्बूर में, तो ये ट्वेल्थ पास कैंडिडेट्स के लिए, इसमें एमएलटी रेडियोलॉजी, मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन बोलते हैं, पैथोलॉजी एंड कार्डियोलॉजी, टोटल मिला के 20 पोस्ट है। इसके बाद ये एक्स ITI मतलब होता है ITI पास कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी है। सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन में आप देख सकते हैं टोटल यहाँ पे पंचानवे पोस्ट है। तिरुवनंतपुरम डिवीजन में आप देखें 280 पोस्ट है। पलक्कड़ डिवीजन में अलग अलग ट्रेड आप देख सकते हैं, यहाँ पे प्लम्बर है, कारपेंटर है, वेल्डर है, ठीक है, सभी का मिला के टोटल 135 पोस्ट है। ICTSM भी यहाँ पे है, बट रीज़न वही है, ऊपर जो कैंडिडेट्स हैं उतने स्टेट के वही बिलोंग कर मतलब अप्लाई कर पाएंगे। सलेम डिवीज़न में टोटल 294 वैकेंसी है। कैरेज एंड वैगन वर्क्स पेरम, पेरम्बूर में आप देखेंगे 333 पोस्ट है। लोको वर्क्स पेरम्बूर में यहाँ पे 135 है, ठीक है। ट्रेड आप लोग एक बार यहाँ पे जरूर देख लीजिएगा, नोटिफिकेशन टेलीग्राम पे हम शेयर कर देंगे या आप डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रिकल वर्कशॉप में टोटल 224 पोस्ट है। इंजीनियरिंग वर्कशॉप अरक्कोनम में आप 48 पोस्ट देख रहे हैं, ठीक है। चेन्नई डिवीजन पर्सनल ब्रांच में सिर्फ 24 पोस्ट है कोपा ट्रेड के लिए। चेन्नई डिवीजन में ही इलेक्ट्रिकल जो वाला डिपार्टमेंट है आपका, वहाँ पे आप देखिए पैंसठ पोस्ट है, ठीक है। एडवांस वेल्डर भी यहाँ पे, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, फिटर है, वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक है। चेन्नई डिवीजन में इलेक्ट्रिकल रोलिंग स्टॉक की अगर बात करें अवार्डी की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल 65 पोस्ट है फिटर इलेक्ट्रीशियन की। चेन्नई डिवीजन में इलेक्ट्रिकल रोलिंग स्टॉक यहाँ पे तांबारम में आप देखें तो 55 पोस्ट है। इसी तरह रोयापुरम में आप देखें तो 30 पोस्ट है। चेन्नई डिवीजन में मैकेनिक डीजल अगर आप देखें तो यहाँ पे फिटर डीजल मैकेनिक इलेक्ट्रीशियन की टोटल 22 पोस्ट है। इस तरीके से आप यहाँ पे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जो है डाउनलोड करके एक बार देख लीजिएगा। वैकेंसी 2860 है एंड कम एरिया के कैंडिडेट्स को मौका दिया गया है, तो यहाँ पे मेरिट लिस्ट भी थोड़ा सा मेरिट भी डाउन जाएगी, तो आप लोगों का सिलेक्शन भी आसानी से हो जाएगा। एज लिमिट यहाँ पे 15 साल से लेके 24 साल तक रखी गई। जो फ्रेशर अप्रेंटिसशिप है वहाँ पे 22 साल एज रखी गई है, ध्यान दीजिएगा इस चीज़ का, ठीक है। एंड इसके अलावा एज लिमिट में छूट ओबीसी को 3 साल का, एससी एसटी को 5 साल का, पीडब्ल्यूडी को 10 साल की छूट यहाँ पे मिल जाएगी। फिटर जो 10वीं पास है वो 2 साल का होगा। वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक 1 साल 3 महीने का होगा, ठीक है। एंड जो मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन है वो 1 साल एंड 3 महीने का होगा, यानी 15 महीने का होगा। एंड बाकी जो एक्स ITI अप्रेंटिस है वो पूरा पूरा 1 साल का रहेगा सभी ट्रेड का, तो उसको आप लोग एक बार देख लीजिएगा। हाई स्कूल में मिनिमम 50% होना आपका ज़रूरी है, तभी आप इसमें एलिजिबल हो पाएंगे फॉर्म भरने के लिए। फॉर्म सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन मोड में भरा जाएगा और फॉर्म भरने की आपकी यहाँ पे फ़ीस भी लगने वाली है, ठीक है। तो फॉर्म भरने की जो फ़ीस लगेगी वो भी यहाँ पे मेंशन कर दिया गया, देख लेते हैं एक बार कितनी दी गई वो फ़ीस। हाँ, तो सौ रुपये फ़ीस यहाँ पे लगेगी। S C S T P W D women candidates की यहाँ पे कोई फ़ीस नहीं लगेगी। General O B C and E W S की यहाँ पे सौ रुपये फ़ीस लगने वाली है। फॉर्म आपको ऑनलाइन मोड में भरना है। सतहत्तर सौ रुपये नहीं सात हज़ार सात सौ रुपये से आपको आठ हज़ार पचास एट थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ आपका स्टाइपेंड यहाँ पे रहने वाला है। बाकी डिटेल यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट्स के कुछ फॉर्मेट्स दिए गए हैं, इनमें अगर आपके सर्टिफिकेट्स नहीं हैं तो उसे बनवा लीजिएगा। ये मेडिकल प्रोफार्मा है जो कि आपको डीवी के टाइम पे बनवाना पड़ेगा। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। Thank you.